हेलो एवरीवन, मैं मनीष कुमार आप सभी लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि हम लोग ब्लैक स्क्रीन के प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। जैसे ही हम लोग अपना ओबीएस में स्क्रीन को कैप्चर करने की कोशिश करते हैं तो बहुत सारे जगह पे हमें कंपैटिबिलिटी इशू आता है। कंपैटिबिलिटी इशू का मतलब हो गया कि हम उस चीज़ को एक्सेस नहीं कर पाते हैं ओबीएस के विंडोज़ कैप्चर के थ्रू। तो आज इसी चीज़ का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कैसे आप लोग ब्लैक स्क्रीन के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोगों को ओबीएस स्क्रीन पे ले चलते हैं और वहाँ पे दिखाते हैं कि क्या-क्या सेटिंग्स करने पड़ेंगे जिससे कि आपको कभी भी आगे इन फ्यूचर दिक्कत नहीं आएगा। तो इसमें दो चीज़ होता है, एक होता है विंडो कैप्चर और एक होता है डिस्प्ले कैप्चर। मैं वहीं पे आप लोगों को समझाऊंगा कि विंडो कैप्चर क्या करता है, डिस्प्ले कैप्चर क्या करता है। जो मेथड वन होगा वो सबसे बेस्ट मेथड होगा। अगर आपकी रिक्वायरमेंट होती है कि नहीं हमें मेथड वन से करना ही नहीं है तभी आप मेथड टू पे स्विच करना, वरना मेथड वन ही सबसे बेस्ट मेथड होगा और वो मैं सबसे पहले बताऊंगा ताकि आपका ज़्यादा टाइम ख़राब ना हो। ठीक है, तो अब चलते हैं ओबीएस स्क्रीन पे और वहाँ पे देखते हैं कि हम लोग कैसे रिकॉर्ड करेंगे कि हमारा ब्लैक स्क्रीन ना आए। तो मेथड वन जो है वो सबसे बेस्ट मेथड है, मैंने पहले भी बता रखा है। तो पहले आपको मेथड वन पे ट्राई करना, अगर नहीं होता है तो फिर मेथड टू, अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तभी जाना है, नहीं तो मेथड वन आपका प्रॉपर काम करेगा। ठीक है, तो जैसे कि अभी मैं ओबीएस के स्क्रीन पे आ चुका हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी पूरा ब्लैक दिख रहा है। यहाँ पे हमें चीज़ें ऐड करनी होगी, जैसे कि हम लोग जो फर्स्ट ऐड करने वाले हैं वो है डिस्प्ले कैप्चर। तो यहाँ पे तीन तरह के कैप्चर होते हैं, डिस्प्ले कैप्चर, गेम कैप्चर और वीडियो कैप्चर। तो हमें सॉरी विंडो कैप्चर, तो ये तीन तरह के कैप्चर होते हैं और हमें जो करना है वो डिस्प्ले कैप्चर करना है क्योंकि ये सबसे बेस्ट मेथड है, इसमें ब्लैक स्क्रीन आने का इशू नहीं होता है। तो डिस्प्ले कैप्चर में जाएंगे, ओके करेंगे। तो डिस्प्ले कैप्चर क्या करता है कि आप पूरे स्क्रीन, जो भी आपके स्क्रीन पे चल रहा है वो सारी चीज़ें आप रिकॉर्ड कर सकते हो और अगर कोई और एप्लीकेशन भी खुलता है तो उसे भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे आपको करके दिखाता हूँ। मैं अभी क्या करता हूँ कि इसको ओके कर देता हूँ, यहाँ पे कोई सेटिंग को छेड़छाड़ नहीं करना, ओके कर देना सिंपली, और यहाँ से मैं स्टार्ट रिकॉर्डिंग कर देता हूँ। तो देखो यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्टेड, दो सेकेंड हो गया और जो सिक्सटी फ्रेम पर सेकेंड से ये रिकॉर्ड हो रहा है उसका है। तो ठीक है, इसको अब मिनिमाइज कर देते हैं और दिखाते हैं कि कैसे कैसे रिकॉर्ड होगा, और फिर मैं आप लोगों को इसका वीडियो चला के भी दिखाऊंगा कि क्या क्या स्क्रीन रिकॉर्ड हुआ, क्या क्या नहीं हुआ। तो यहाँ पे पहले मैंने इसको मिनिमाइज कर दिया। अब मैं ओपन करता हूँ गूगल क्रोम, देख लेते हैं कि गूगल क्रोम के स्क्रीन को ये रिकॉर्ड कर पाए कि नहीं। अभी मेरा आपको ये स्क्रीन दिख रहा होगा, ये देखो आप प्रॉपर स्क्रीन को अभी यहाँ पे चल रहा है। अभी अगर स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं करेगा तब इशू है, अगर स्क्रीन रिकॉर्ड करता है तो फिर कोई इशू नहीं होगा। इसी तरह से बहुत लोगों ने आप में से पूछा था कि वन नोट जो है उनका वो रिकॉर्ड नहीं हो पाता, तो जैसे मैं यहाँ पे वन नोट ओपन कर देता हूँ, ये देखो ये प्रॉपर ओपन हो गया और यहाँ पे आप लोगों को सॉरी आप लोगों को सारी चीज़ें भी दिख रही होगी। जैसे अभी मैं लिख के भी दिखा देता हूँ यहाँ पे कुछ, जैसे देखो यहाँ पे वेलकम. तो इस तरह से ये चीज़ें लिखा रही है और आपको सारी चीज़ें स्क्रीन पे दिख रही होगी। तो मैं बढ़ा बढ़ा के ये सब दिखाने वाला हूँ ताकि आप लोगों को लगे कि हाँ विंडो कैप्चर जो सॉरी डिस्प्ले कैप्चर जो है वो पूरी तरीके से प्रॉपर काम करता है। बहुत लोगों का रिक्वायरमेंट होगा कि जैसे वो स्क्रीन तो से ये करना चाहते, रिकॉर्ड करना चाहते, लेकिन ये जो नीचे में जो हमारा टास्क बार है वो रिकॉर्ड नहीं करना चाहते। तो उसका अपने पास दो सॉल्यूशन है। पहला सॉल्यूशन ये है कि आप इस जो टास्क बार है इसी को हटा दो यहाँ से। तो यहाँ से हटाने के लिए क्या करना है कि यहाँ पे कहीं भी एक खाली जगह पे क्लिक कर देना है और राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पे टास्क बार सेटिंग आएगा नीचे में, इस पर क्लिक कर देना टास्क बार सेटिंग पे। अब देखो टास्क बार सेटिंग ये ओपन हो रहा है। इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे automatically hide the task bar जो सेकंड वाला ऑप्शन है इसको इनेबल कर देना है। देखो ये इनेबल हो चुका है। अब देखो मेरा नीचे कोई भी स्क्रीन नहीं आ रहा, तो अभी अगर जो रिकॉर्ड हो रहा होगा स्क्रीन वो पूरा स्क्रीन रिकॉर्ड हो रहा होगा। और आप जो भी अभी स्क्रॉल करके ऊपर नीचे जो भी आप पढ़ाना चाहते हो, जिस तरह से भी पढ़ाना चाहते हो, वो सारी चीज़ें आप लोगों को दिख रही होगी। तो यहाँ पे डिस्प्ले कैप्चर जो होता है वो सबसे बेस्ट होता है। किन्हीं किन्हीं लोगों को ऐसा इशू आया था कि वो जो है ओपन बोर्ड को नहीं कर पाते थे, तो ओपन बोर्ड का भी मैं करके दिखा देता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोगों का हर एक डाउट क्लियर रहे। तो जैसे यहाँ पे ओपन बोर्ड है मेरा, इस पर इसको ओपन कर देता हूँ। ये देखो ओपन बोर्ड हो गया है हमारा ओपन। अब यहाँ पे कुछ लिखते हैं जैसे वेलकम, तो यहाँ पे भी ये सारी स्क्रीन भी हमारी रिकॉर्ड होते जा रही है, ठीक है। और बस मैं अभी जस्ट आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि मेरा सारा स्क्रीन कैसे दिख रहा था। अब इसको मैं क्विट कर देता हूँ। अब यहाँ पे जैसे ये टास्क बार जो हाइड हो जा रहा है हमेशा, देखो जैसे ही क्लिक किया ये हाइड हो गया। तो अभी अभी आपका पूरा स्क्रीन भी चल रहा होगा। तो अगर आपका रिक्वायरमेंट है कि मेरा पूरा स्क्रीन है नीचे टास्क बार ना आए, तो ये ये एक ऑप्शन हो गया। और दूसरा ऑप्शन की भी बात कर लेते हैं। पहले मैं इसको ऑफ कर देता हूँ अभी थोड़ी देर के लिए। अब यहाँ पे जाएंगे और विंडो कैप्चर में आ गए। अब आपकी रिक्वायरमेंट है कि आपको टास्क बार नहीं चाहिए, तो ये है। तो यहाँ पे क्या करना है कि ऑल्ट प्रेस करना है और इसको नीचे से जहाँ तक आपको मूव करके हटाना है पार्ट को, वो हटा देना है। इस तरह से आपका ये पूरा स्क्रीन अभी ये जो पार्ट था वो कट गया। अब इसको क्या करना है कि राइट क्लिक करना है, ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करना है और यहाँ से फिट टू स्क्रीन कर देना है। तो ये देखो स्क्रीन पे पूरा फिट कर दिया। तो इस तरह से अगर आप चीज़ों को करते हो तो आप टास्क बार को एक तो तरीका जो मैंने बताया कि वो हाइड कर लो उसके थ्रू हो जाएगा, और दूसरा तरीका इस तरह से भी हो जाएगा कि आपका हाइड बार, आपका टास्क बार दिखते रहेगा आपको, लेकिन यहाँ पे ये रिकॉर्ड नहीं होगा क्योंकि हमने इसे हटा दिया है। तो ये दो मेथड थे और ये जो सबसे डिस्प्ले कैप्चर था वो बेस्ट मेथड था। हमको जो टीचिंग करना है उसके लिए सबसे बेस्ट है। अगर आपको अभी भी ब्लैक स्क्रीन का इशू आता है तो आप अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल करो, क्योंकि अब इसके बाद आपको ब्लैक स्क्रीन का इशू नहीं आना चाहिए, मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं आना चाहिए। इसीलिए मैं बोल रहा था कि मेथड वन जो सबसे बेस्ट मेथड है।
अब इसको क्या करते हैं कि इसको स्टॉप रिकॉर्डिंग कर देते हैं, ताकि हम लोग अब क्या करने वाले हैं कि हम देखने वाले क्या एक्चुअल में क्या ऐसा रिकॉर्ड हुआ कि नहीं हुआ। तो मैं चलता हूँ यहाँ पे वीडियोज़ के अंदर मेरी सारी फाइल रिकॉर्ड होती है। तो यहाँ पे ये देखो ट्वेंटी थ्री जून का रिकॉर्ड हुआ ये वाला अभी नाइन फोर्टी सिक्स में। इसको ओपन कर लेते हैं। अब इसकी आवाज़ को मैं म्यूट कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए, क्योंकि आपको डबल आवाज़ सुनाई पड़ेगा। ये देखो इस तरह से मेरा पूरा स्क्रीन, जो भी चीज़ मैं ओपन कर रहा हूँ वो सारी चीज़ें दिख रही है। देखो वन नोट भी ओपन हो गया और वन नोट भी मेरा रिकॉर्ड हो गया, राइट। और ये जो मैं लिख रहा था वो है यहाँ से, यहाँ पे देखो ओपन बोर्ड अभी हमने जस्ट ओपन करने की कोशिश करी है, तो यहाँ पे ये भी रिकॉर्ड हो गया पार्ट, और यहाँ पे ओपन बोर्ड भी रिकॉर्ड हो रहा है। तो यहाँ पे आपको कोई ऐसा सॉफ्टवेयर नहीं है जो रिकॉर्ड नहीं हो पाएगा। देखो, और यहाँ पे जो मैं सेटिंग चेंज कर रहा था वो सारी चीज़ें भी यहाँ दिख रही है। तो इस तरह से हमने ये सीख लिया कि डिस्प्ले कैप्चर जो है वो सारे चीज़ों को हमारा प्रॉपर आसानी से रिकॉर्ड कर देता है, ठीक है। अब चलते हैं अपने दूसरे मेथड की तरफ। तो चलिए अब अपना क्या कर लेते हैं कि हम लोग विंडो कैप्चर सीख लेते हैं। तो विंडो कैप्चर के लिए क्या करना है, यहाँ पे फिर से प्लस करना है और यहाँ पे अपने को जाना है विंडो कैप्चर में। ये जो विंडो कैप्चर लिखा हुआ है नीचे में, इसको विंडो कैप्चर ही नाम रहने देते हैं। इसके बाद ये देखो मेरा ऑडासिटी में जो अभी आवाज़ रिकॉर्ड हो रहा है वो चीज़ दिख रहा है। और यहाँ पे जाओगे विंडो में तो विंडो में आप सेलेक्ट कर पाओगे कि आपको कौन सा चाहिए, जैसे आईफोन आ रहा है या फिर ऑडासिटी आ रहा है और बाकी चीज़ें अभी नहीं आ रही है। तो नहीं आने का एक रीज़न अभी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जैसे कि अगर ये मिनिमाइज़ कर दो कोई टैब को तो वो आपको यहाँ पे नहीं दिखेगा। तो जैसे मैंने इसको मैक्सिमाइज़ कर लिया, अब मैं जाऊँगा अगर OBS में और यहाँ पे यहाँ पे विंडो कैप्चर आप एक बार कर लिया तो सिर्फ अपने को इस पर डबल क्लिक करना है तो इसका जो भी सेटिंग है वो खुल जाएगा। और यहाँ पे देखो वन नोट मेरा खुल गया, अभी वन नोट दिखा रहा है, ऑडासिटी दिखा रहा है, आईफोन शेयर और ये सारी चीज़ें हमें दिखा रही है। तो इस तरह से आपको एक इशू तो यही होता होगा कि आप लोग क्या करते होगे कि इसे मिनिमाइज कर देते होगे, तो जैसे ही मिनिमाइज कर दोगे तो फिर वो चीज़ें आपको नहीं दिखाएगी। तो हर एक चीज़ को आपको जो भी है आपका वो कभी मिनिमाइज नहीं करना आपको, नहीं तो वो आपको ऑप्शन में नहीं दिखेगा। तो अभी सबको मैंने ये कर दिया है, स्क्रीन पे ला दिया। अब मैं जाऊंगा यहाँ पे OBS में और देखूंगा, डबल क्लिक करूंगा विंडो स्क्रीन पे। अब देखो मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे। देखो मैं माइक्रोसॉफ्ट को भी कर पा रहा हूँ, फाइल एक्सप्लोरर को भी कर पा रहा हूँ, न्यू टैब को भी कर पा रहा हूँ। तो इस तरह से आपको क्या करना है कि उसको मिनिमाइज नहीं करना है। अब जैसे मान लो कि मैंने क्या सेलेक्ट कर लिया, मैंने सेलेक्ट कर लिया कि वन नोट पढ़ाना है मेरे को, ठीक है। मेरा कौन सा अभी रिकॉर्ड होने वाला है, वन नोट रिकॉर्ड होने वाला है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि स्टार्ट रिकॉर्डिंग कर देता हूँ। स्टार्ट रिकॉर्डिंग कर दूंगा तो मेरा जो है अब रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट रिकॉर्डिंग मैंने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे जाता हूँ, इस पे वन नोट पे जाना है, मिनिमाइज किसी को नहीं करना है। जो भी चैनल आपने स्क्रीन को सेलेक्ट कर लिया है वो आप लोगों को हमेशा रखना है। जैसे मैं यहाँ पे देखो लिख रहा हूँ तो ये सारी चीज़ें हमारी रिकॉर्ड हो रही है। और इसमें भी होता है कि जैसे अगर आपको किसी पार्ट में स्क्रीन को रिकॉर्ड करना है तो वो भी कर सकते हैं यहाँ पे। जैसे कि देखो मैं चाहता हूँ कि ये सारी चीज़ें जो है वो मेरे इसमें ना आए, जैसे ये लिखा हुआ है वन नोट, नॉर्मन लेविस, ये सारी चीज़ें जो है वो ना आए। तो उसके लिए क्या करना है कि आपको ऑल्ट प्रेस करना है और इसको मूव करना है। ये देखो इस तरह से ये कट गया, ठीक है। और अगर जैसे मैं राइट हैंड साइड में ऐड पेजेज ये सारी चीज़ें भी नहीं दिखाना चाहता हूँ तो इसको भी ऐसे इस साइड से कट कर लूँगा, ठीक है। अब जो इतना पार्ट बचा है इस पर क्या करना है, राइट क्लिक करना है, सेम प्रोसीजर है, ट्रांसफॉर्म में जाना है और यहाँ से कर लेना है फिट टू स्क्रीन। ये देखो हमारा फिट टू स्क्रीन आ गया। अब जो है वो इतने पार्ट के ही चीज़ों को रिकॉर्ड करेगा। अगर मैं इसके बाहर कुछ करूँगा तो वो हमें रिकॉर्ड करके नहीं देगा। जैसे कि देखो मैं यहाँ पे अगर कुछ लिखूँगा, मैं यहाँ पे जो भी चीज़ लिख रहा हूँ वो आप लोगों को दिख रहा होगा, लेकिन जैसे ही यहाँ पे देखो अभी ऊपर में मैं रफ पे क्लिक करूँगा तो रफ वाली चीज़ें, ये सारी चीज़ें, या फिर रिव्यू में जा रहा हूँ तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको नहीं दिख रहा होगा क्योंकि ये वाली पार्ट कट गई है, या फिर आपको जो कट कट के दिख रहा होगा क्योंकि इतने लेयर के नीचे वाली चीज़ें दिख रही होगी और इसके ऊपर वाली चीज़ें नहीं दिख रही, तो आपको हो सकता है कि आधा कट के दिखेगा। तो ठीक है, अब वीडियो को रिकॉर्डिंग को स्टॉप कर लेते हैं और देख लेते हैं कि हमारा कैसा रिकॉर्ड हुआ है। तो एक चीज़ आप लोग को जो ध्यान में रखना है वो हमेशा ध्यान में रखना है कि यहाँ पे जितने भी टैब अगर आपने मिनिमाइज कर दिए तो वो टैब आपको यहाँ पे नहीं दिखेगा। तो एक चीज़ का बस ध्यान रखना, आपका वीडियो रिकॉर्डिंग विंडो कैप्चर के थ्रू भी होगा, लेकिन वही है कि डिस्प्ले कैप्चर करो ज़्यादा बेटर होता है क्योंकि एक से ज़्यादा स्क्रीन भी हमें कभी कभी शो करना पड़ जाता है। अब यहाँ पे मैं कर देता हूँ स्टॉप रिकॉर्डिंग और चलते हैं अपन वीडियो को देखते हैं कैसा वीडियो रिकॉर्ड हुआ। तो मेरा जो वीडियो रिकॉर्ड होकर आया होगा वो वीडियोज़ में आया होगा। यहाँ पे ये देखो अभी वाला जो है ये है, इसको ओपन करता हूँ, आवाज़ को म्यूट कर देता हूँ इसका, ठीक है। अब देख पा रहे होगे कि ये सिर्फ अभी हमारा कौन सा विंडो कैप्चर हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ ये वाला कैप्चर हो रहा है। अभी तक मैंने यहाँ पे कोई भी पार्ट को कट नहीं किया, अभी कट वाला चीज़ बाद में बताए थे तो वो देखना थोड़ी देर बाद हमें कट वाली चीज़ें भी दिखेगी। देखो हमारा ये स्क्रीन कट हो गया इधर से, और अब इधर राइट साइड से भी स्क्रीन को कट करेगा ये। देखो ये कट कर दिया। अब मैंने क्या किया था, इसको कर लिया था कि ट्रांसफॉर्म करके फुल स्क्रीन पे ला लिया था, तो ये अब फुल स्क्रीन पे आ गया। अब देखो जैसे जैसे मैं बोल रहा था वैसे वैसे सारी चीज़ें इस पर हो रही है, लेकिन इसमें एक इशू आ गया कि देख सकते हैं अभी हमारे कहीं भी स्क्रीन पे जो पार्ट हम लिख रहे थे वो सारी चीज़ें नहीं दिख रही है। तो इसीलिए मैं बोल रहा था कि कॉम्पैटिबिलिटी इशू आता है आपको, मुझे भी नहीं पता था कि ऐसा होगा, लेकिन आपको अगर स्क्रीन पे ऐसा दिख रहा है तो इसका मतलब कि हमारा वन नोट इसमें रिकॉर्ड नहीं हो पा रहा है। तो ये सारी चीज़ें हम इस इन सारी चीज़ों से बचने के लिए जो हम यूज करते हैं वो यूज करते हैं डिस्प्ले कैप्चर, जो कि थोड़ी देर पहले हमने बता दिया है आपको। तो ये वाला डिस्प्ले कैप्चर यूज करो, आपका बेस्ट रहेगा।
आशा करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना और मिलते हैं अब अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय।